नमस्कार मेरे साथियों, कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी आने वाली विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर रहे होंगे। मेरे साथियों, जितने भी जो हमारे साथी हैं, भाई बहन हैं, जो भी जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की तैयारी कर रहे हैं प्रवेश परीक्षा 2022-23 सत्र के लिए, तो उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, पहली बार आए हैं, तो उन सभी से कहना चाहूँगा मैं, अगर JNU की तरफ से कोई भी इन्फॉर्मेशन आएगी उसको अपडेटेड पाने के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं कि कुछ भी अपडेट आए JNU के रिगार्डिंग आप सभी को मिलती रहे। देखिए, JNU की तैयारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए और आप सभी को JNU की सभी बारीकियों को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो इसीलिए आज जो हमारी वीडियो आने जा रही है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। इसमें हम आपको बताएंगे क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्योंकि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बच्चों को नहीं पता रहता है। वो JNU की तैयारी करते हैं, सबसे पहले उनको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पता होना चाहिए कि हाँ हम इसके लिए फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं है। तो सबसे पहले ये जानो और सिलेबस क्या है, आखिर आप पढ़ रहे हो तो क्या पढ़ रहे हो, उसको कोई सिलेबस है कि नहीं है, सिलेबस जानो। फिर इसका एंट्रेंस का क्या मोड होने वाला है, ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, कैसे होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, ये सभी जानो। क्योंकि आप तैयारी करते हैं, बढ़िया बात है, तैयारी करने के साथ साथ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आप सभी को पता होने चाहिए। तो हमारा चैनल आप सभी को सभी गाइडलाइंस प्रोवाइड कराएगा JNU से आने वाली, और जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी JNU के रिगार्डिंग आप सभी को बताई जाएगी और JNU की आपको तैयारी भी कराई जाएगी। आप सभी जिस भी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं JNU से, तो ये चैनल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा कारगर सिद्ध होगा। तो आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस सकते हैं कि कुछ भी इन्फॉर्मेशन आएगी JNU के रिगार्डिंग आप सभी को मिलती रहेगी। तो आप शुरू करते हैं हम की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो सबसे पहले आपको मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखाता हूँ JNU का आखिर क्या क्या होता है, किस किस कोर्स में। तो मेरे साथियों, यहाँ से जो है मास्टर की एलिजिबिलिटी शुरू होती है। कहने का मतलब है कि आपको क्या क्या एलिजिबिलिटी पार करनी है अपने एंट्रेंस के लिए। तो जैसे कि आप सभी को मैं बता दूं, यहाँ पर आपको ना जितने भी लैंग्वेज कोर्स हैं वो सभी दिए हुए हैं, समझ गए। अगर आपका कोई कोर्स इनसे अलग है वो भी मैं बताऊंगा आप सभी को। देखिए, इसमें बैचलर डिग्री इसमें दे रखी है, forty five, forty five percent marks होने चाहिए, समझ गए। और टेन प्लस टू मतलब बारहवीं होनी चाहिए, प्लस में तीन साल की ग्रेजुएशन होनी चाहिए, इस हिसाब से होनी चाहिए और फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। तो देखिए, आप सभी बात करेंगे एम ए हिंदी की, बताइए तो M A Hindi, Urdu, Russian, Spanish और इंग्लिश इंग्लिश। तो ये सभी देखिए, इसमें आपको दिया है वही। अगर आप जर्मन से करेंगे तो आपको टेन प्लस टू होनी चाहिए, प्लस में बी होनी चाहिए और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। इसमें कोई कैटेगरी नहीं दी है कि S C, S T, O B C किसमें के लिए, सबके लिए बराबर है। अगर आप हिंदी से तैयारी कर रहे हैं तो मेरे साथियों, जैसे कि आप हिंदी, उर्दू या किसी और सब्जेक्ट से तैयारी करें तो बिल्कुल आपको 45% मार्क्स चाहिए, समझ गए। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आप सभी ये जानते हैं। इंग्लिश के हैं तो इंग्लिश का देख लीजिए, इंग्लिश के लिए इसमें दिया हुआ है कि fifty five percent, fifty percent मतलब 50% आपके मार्क्स होने चाहिए, समझ गए। 50% इंग्लिश वाले ये देख लीजिए, इंग्लिश से अगर एम ए इंग्लिश में करना चाहते तो 50% मार्क्स होने चाहिए, कोई कैटेगरी नहीं है इसके अंदर, सभी S C, S T, O B C, general सभी के लिए fifty five percent, fifty percent. P H D करना चाहते हो तो पी एच डी के अलग दी हुई है, देखिए सबकी दी अलग अलग।
सभी की एलिजिबिलिटी दी हुई है और हम देखेंगे कि और जैसे इंपॉर्टेंट कोर्स है हमारे M A Hindi, M A political science, इन सभी के लिए मैं आप सभी को दिखाता हूँ। तो यहाँ से देखिए मेरे साथियों, यहाँ से इंपॉर्टेंट एलिजिबिलिटी आप सभी के लिए शुरू होती है। जैसे कि हम बात करें कि मास्टर ऑफ आर्ट्स में जैसे कि इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स में वही कहा गया कि टेन प्लस टू होना चाहिए आपका, और देखिए और मैथमेटिक्स दी हुई है और फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और एक और बात आपको सभी को देखना है कि आपको जो भी एम ए इकोनॉमिक्स के करना चाहता है, एम ए इकोनॉमिक्स से करना चाहते हैं तो आप ट्वेल्थ लेवल तक मतलब आपने मैथ पढ़ी होनी चाहिए, समझ गए। मॉडर्न हिस्ट्री हिस्ट्री की बात करें, modern history, medieval history, ancient history, fifty percent आपके मार्क्स होने चाहिए पूरी ग्रेजुएशन में, और टेन प्लस टू के हिसाब से आपने पढ़े हुए ten plus two plus three मतलब ग्रेजुएशन। बात करें एम ए पॉलिटिकल साइंस के लिए तो एम ए पॉलिटिकल साइंस का देख सकते हैं फिफ्टी फाइव परसेंट। हर किसी की एलिजिबिलिटी अलग है, इसलिए मैं आप सभी को बता रहा हूँ। देखो हिस्ट्री वालों को केवल पचास परसेंट मार्क्स चाहिए, और अगर आप पॉलिटिकल साइंस करोगे तो फिफ्टी फाइव परसेंट होने चाहिए, ये सभी जान लो, समझ गए। ये देखो मैं एक बार दिखाता हूँ, bachelor degree under ten plus two plus three pattern of education with at least fifty percent marks in social science and fifty five percent marks. हाँ, इसमें ये बात जान-, जाननी बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आप सभी ने अगर सोशल साइंस अगर मतलब आप नॉर्मल करे हुए हैं तो आपको केवल पचास परसेंट चाहिए। अगर आप किसी डिग्री में अगर साइंस है या टेक्नोलॉजी से है, अगर किसी और स्ट्रीम से आते हो तो फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए। ये देखो इसके अंदर इसलिए दिया हुआ है, ये दो चीज़ें हैं, समझ गए। बाकी ज्योग्राफी की देख लो, एम ए ज्योग्राफी से करना चाहते हो टेन प्लस टू होना चाहिए और मतलब मात्र आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए, क्योंकि हर किसी की एलिजिबिलिटी अलग है, पचास परसेंट कहीं पचपन परसेंट कहीं पचास परसेंट कहीं पैंतालीस, हर किसी में अलग अलग है। सोशोलॉजी की देखोगे तो यहाँ पे भी फोर्टी फाइव परसेंट चाहिए, ten plus two plus three होना का होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं है इसके अंदर। ये आपकी एलिजिबिलिटी थी। बात करें फिलोसफी की, इसमें और रहेगा हमारा एक और सब्जेक्ट है और इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मतलब यही है आपके। फिलोसफी हो गया, इसमें भी वही है टेन प्लस टू प्लस और social science and humanities and forty five percent marks ये इससे होने चाहिए, और नॉर्मल है आपका तो fifty percent marks. Social science and humanities वालों को forty five percent marks at least चाहिए उनकी ग्रेजुएशन में। और जैसे फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट चलेगा सोशल साइंस एंड ह्यूमैनिटीज़ वालों को, फोर्टी फाइव परसेंट चलेगा जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी डिसिप्लिन से आएंगे फिलोसफी करने के लिए। ये देख लो, क्योंकि एलिजिबिलिटी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एलिजिबिलिटी नहीं जानोगे तो आपको बाद में इससे पछतावा देखने को मिलेगा। और मैं आप सभी को बता रहा हूँ एलिजिबिलिटी सबसे जान लें। इसमें से अगर आपका कोई सिलेबस मतलब कोई सा भी इसमें से कोर्स छूट रहा है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसका भी मैं आपको एलिजिबिलिटी बता दूंगा। तो एलिजिबिलिटी मेरे हिसाब से सब समझ गए होंगे। बाकी आगे का देखते हैं आगे क्या इसमें पूछा गया, क्या क्या हमको और आगे आपको बताना है।
तो मेरे साथियों, अब यहाँ से जान लो कि आपका क्या सिलेबस रहने वाला है, क्योंकि सिलेबस पूरा अलग है और अच्छे से समझना ज़रूरी है, क्योंकि तैयारी करोगे तो पहले पहले से आप सभी सिलेबस जान लो, समझ गए। देखो पी एस एम वाले हैं जितने, P I S M, P I S M वाले जितने भी हैं, इंपॉर्टेंट फाइव इसके अंदर डिसिप्लिन कवर्ड किए जाते हैं, are covered in test. Sociology, political science, international relationship, history और इकोनॉमिक्स, ये सभी पूछा जाएगा, समझ गए। बाकी बी ए के आपने सिलेबस में जो भी पढ़ा डिसिप्लिन सब्जेक्ट में, जनरली वही आपसे इतना पूछा जाएगा जो कि सभी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है। और अगर आप इसको और अच्छे से समझना चाहते हैं कि आखिर मैंने क्या बताया और अच्छे से समझना चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, या हमारे TELEGRAM CHANNEL पे आप सभी जुड़ जाओ, वहाँ पे इसकी मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा, वहाँ जाके अच्छे से समझ लो, समझ गए। पी I S M वाले सब समझ गए होंगे। I R वाले देखिए, देखिए I R वालों को भी पांच सब्जेक्ट हैं, वही sociology, political science, international relationship, history और हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स, ये सभी से कवर से पूछा जाएगा आपका जो I R में। बाकी I R का तो अलग सिलेबस है, उसकी क्या बुक्स होंगी, क्या क्या उनको स्टडी मटेरियल है और कैसे उनको तैयारी करनी है I R वालों को, तो उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बनाने जा रहा हूँ अपने चैनल पर। आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जैसे भी मैं I R से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन डालूंगा आप सभी को मिल पाएगी, क्योंकि ये चैनल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। मैं अभी से कह रहा हूँ, अभी से आप सब्सक्राइब जरूर करें। इकोनॉमिक्स की करोगे तो इकोनॉमिक्स की अलग सिलेबस है, देखिए ये सभी इसके अंदर सिलेबस दिया हुआ है, आप सभी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। ये पीएचडी वालों के लिए है। स्क्रीनशॉट सेंड कर रहा हूँ मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पे, आप सभी वहाँ ज्वाइन हो जाइए। TELEGRAM CHANNEL का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में आ रहा है, आप सभी वहाँ ज्वाइन होंगे। कुछ भी हम इन्फॉर्मेशन आएगी अबाउट आपके JNU के रिगार्डिंग आप सभी को मिल, मिलती रहेगी। सभी का अलग अलग है। बा-, बात करें कि जैसे हमारा इंपॉर्टेंट सिलेबस आ जाते हैं, हिंदी हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, इन सभी का एक बार मैं आप सभी को दिखाता हूँ। यार सिलेबस जानोगे तो और आप सभी को अच्छा रहेगा, अगर सिलेबस नहीं जानोगे तो बाद में दिक्कतें होती हैं, और मतलब सिलेबस जानना बहुत ज़रूरी है। मैं ऐसा करूँगा आप सभी के लिए हर सिलेबस जो है, हर पार्ट को अच्छे से आपको मैं बता दूंगा कैसे कैसे आपको पढ़ना है और कैसे कैसे तैयारी करनी है। जो जो सा आपका सिलेबस है, जो जो सा आपका सब्जेक्ट है, कहने का मतलब अगर आप हिस्ट्री से तैयारी कर रहे हैं तो हिस्ट्री का आप मुझे बता दीजिए कि हाँ भैया हम हिस्ट्री, हिस्ट्री से तैयारी कर रहे हैं तो हमको हिस्ट्री का बताइए आप। ये भी तो अभी रुक जाओ, मैं अभी देखता हूँ, रुको दो मिनट रुकिए आप। तो मेरे साथियों यहाँ से देखो हिंदी का सिलेबस शुरू हो चुका है। जितने भी एम ए हिंदी वाले हैं तो वो सभी यहाँ से देखेंगे, ये सभी उनका सिलेबस है। सिलेबस की फोटोकॉपी ले, फोटो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और समझ लेना इसको आखिर क्या क्या इसके अंदर बताया। बाकी आपके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा हिंदी वालों के लिए, तो आप उसमें और अच्छे से समझ जाएंगे। उर्दू वाले वो भी अपना स्क्रीनशॉट ले लें भैया, अपना जो भी है समझें, और जैसे मैं आगे इन्फॉर्मेशन दूंगा तो अप टू डेट मिलती रहेगी आप सभी को। मैं इतना बताता रहूँ और वैसे, वैसे आप सभी ना जानें कि आखिर मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, क्या समझाना चाह रहा हूँ। ज़्यादा मिनट की वीडियो होने वाली है तो इसलिए हम ज़्यादा मिनट की वीडियो नहीं लेंगे। आप सभी स्क्रीनशॉट लेते रहेंगे जो जो आपका कोर्स है। ये सब पीएचडी वाले हैं, पीएचडी वालों को हम थोड़ा सा ऊपर करते हैं क्योंकि पीएचडी के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा आप सभी को समझाने के लिए, पीएचडी के एंट्रेंस के लिए, जितने भी हिंदी से पीएचडी करेंगे उन सभी के लिए।
बाकी मेरे साथियों, आपका जो भी सब्जेक्ट है आप सभी मुझे बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपका उसका सब्जेक्ट का सारा सिलेबस बताया जाएगा, बिल्कुल वीडियो के फॉर्मेट में आप सभी को पूरा बता दिया जाएगा। और हमारे TELEGRAM CHANNEL पे आप सभी मुझसे कुछ भी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, समझ गए। बाकी आपकी कुछ भी इन्फॉर्मेशन क्वेरी होगी तो मैं उसको सॉल्व करूंगा जल्दी से जल्दी। और बात करें, आखिरी हमारा पॉइंट था कि एंट्रेंस का क्या मोड होने वाला है, ऑब्जेक्टिव होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा। देखिए 2019 से पहले पहले सारा डिस्क्रिप्टिव था, पर अब इसमें ऑब्जेक्टिव आ गया JNU में, तो सारा ऑब्जेक्टिव पेपर है, समझ गए, सारा का सारा ऑब्जेक्टिव पेपर है और ना कोई नेगेटिव मार्किंग होगी, 100 क्वेश्चंस आएंगे, इतना मैं समझ लो आप सभी, समझ गए। सिलेबस मैंने बता दिया, इसकी पीडीएफ TELEGRAM CHANNEL पर सेंड कर दूंगा, वहाँ जाके आप इसे अच्छे से समझ लेना। थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, इससे मैं आप सभी को माफ़ी चाहता हूँ। बाकी सारा सिलेबस, सारी, अ, सिलेबस बात करें आपको मैंने जो भी एलिजिबिलिटी है वो सभी आपको मैंने बता दिया। इससे पहले कि मैंने एक वीडियो अपलोड करी है अपने चैनल पर, जहां पे मैंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट लिए हैं कि जैसे कि हम सभी बात करें कि आपके फॉर्म कब आएंगे, पेपर का मीडियम क्या होने वाला है और फीस क्या लगने वाली है। इससे पहले मैंने वो बनाई वीडियो, आप सभी जाके देख सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो आप सभी को अच्छी लगी। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।